श्रोताओं, पेरेंटिंग यानी पालन पोषण माता पिता और बच्चों सभी के लिए महत्वपूर्ण होता है। माता पिता जिस तरह का व्यवहार करते हैं, जो अनुशासन सिखाते हैं या जो माहौल देते हैं, उसी का असर बच्चे पर जीवन भर रहता है। पिछली बार हमने चर्चा की थी हरिपाल पिलानिया जी से आठ साल के बच्चों की पेरेंटिंग के विषय में। आज हम बात करेंगे आठ से बारह वर्ष के बच्चों की पेरेंटिंग की। तो हरिपाल जी, सबसे पहले स्वागत है आपका हमारे स्टूडियो में।
Thank you ma'am.
हम सबसे पहले यही जानना चाहते हैं कि आठ से बारह साल के जो बच्चे होते हैं उनमें सबसे ज़्यादा क्या ध्यान देने की ज़रूरत होती है?
ये एक्चुअली पेरेंटिंग में दूसरा फेस माना जाता है आठ से बारह साल।
जी।
इस उम्र में बच्चा बहुत ज़्यादा क्यूरियस होता है, उसका एनर्जी लेवल बहुत हाई होता है और वो बहुत सारी चीज़ें एक्सप्लोर करना चाहता है।
हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म।
तो ये फेस और इसके सबसे ऊपर मैं समझता हूँ पर्सनालिटी डेवलपमेंट का फेस होता है ये।
हम्म हम्म।
बच्चे की हैबिट्स डेवलप होंगी, इस पर हम थोड़ी डिटेल से बात करेंगे।
जी।
उसका एटीट्यूड, उसका इंटरेस्ट, उसकी लाइक्स और डिसलाइक्स, तो और लैंग्वेज डेवलपमेंट का।
हम्म हम्म। जैसे मान लीजिए एनर्जी लेवल की बात की आपने, बहुत ज़्यादा होता है, तो उसको सही दिशा में लगाने के लिए क्या करें?
हम्म। आ, मैं समझता हूँ कम से कम एक घंटा बच्चा इस उम्र में फिजिकल एक्टिविटी में ज़रूर इन्वॉल्व हो और फिजिकल एक्टिविटी में प्रेफरेबली आउटडोर की मैं बात कर रहा हूँ।
हम्म। जी। हम्म हम्म।
वो फुटबॉल खेलता है, मंकी बार पे झूलता है, रनिंग करता है या बैडमिंटन खेलता है, उसका अच्छे से पसीना निकलना चाहिए।
जी जी।
तो ये बहुत ज़रूरी है आउटडोर एक्टिविटी। उसकी फिजिकल ग्रोथ का भी एक पीक फेस होता है एक्चुअली।
हम्म।
तो और ये भी एक पुरानी कहावत है, स्वस्थ शरीर में ही स्वस्थ दिमाग होता है।
बिल्कुल।
जो बच्चा फिजिकल एक्टिविटीज़ में काफ़ी पार्टिसिपेट करता है उसका कंसंट्रेशन लेवल भी अच्छा रहेगा, पढ़ाई जैसे एकेडमिक की बात करेंगे हम, अच्छा रहेगा उसके लिए यदि उसको फिजिकल एक्टिविटीज़ में अच्छे से इंगेज रखें तो।
हम्म हम्म हम्म। और क्यूरियोसिटी की बात की आपने कि जिज्ञासु होता है बच्चा, उत्सुकता बहुत होती है उसमें, तो इसके बारे में भी थोड़ा सा डिटेल में बताएं कि किस तरह हम उसकी उन जिज्ञासाओं को शांत कर सकते हैं।
सात आठ साल तक का बच्चा जैसे क्या के सवाल में होता है, जैसे वो एक्सप्लोर करता है चीज़ों को, ये क्या है, सेंसरी डेवलपमेंट का फेस होता है जैसे सात आठ साल तक।
जी। हम्म हम्म। जी जी।
अब इस फेस में बच्चा क्यों के सवालों में आ जाता है, ये क्या है, ये पंखा है, क्यों चलता है, ये कैसे चलता है, क्यों और कैसे के सवाल उसके काफ़ी रहते हैं इस उम्र में।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म।
और हमें लगता है हमें उन सारे सवालों को मेरे ख्याल से ज़रूर आंसर करना चाहिए। वो सिंपल होते हैं, ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड इस उम्र के सवाल होते नहीं हैं। We should address them.
hmm hmm hmm.
और इसमें एक और बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, मुझे लगता है कि कभी कभी बच्चे को एक सवाल के साथ छोड़ देना चाहिए।
हम्म।
पेरेंट्स को बिल्कुल आगे बढ़ के कि सारे आंसर उसको करें कंप्लीट, उसको सेटिस्फाई करें, ये बहुत ज़रूरी नहीं है इस फेस में। यदि आप किसी सवाल के साथ छोड़ देते हैं बच्चे को तो वो उस पर फिर सोचता है, उससे उसकी थिंकिंग डेवलप होती है और वो उसके लिए ज़्यादा इफेक्टिव रहती है।
हम्म हम्म। अच्छा, इस उम्र के बच्चों को पेरेंट्स की कितनी अटेंशन की ज़रूरत होती है, मतलब कितना वक्त दें वो अपने बच्चों को?
ये तो काफ़ी सब्जेक्टिव है एक्चुअली वक्त देने वाला तो, बट <clears throat> जैसे वर्किंग parents हैं वहाँ पे थोड़ा सा इश्यू इसमें मुझे लगता है रहता है।
जी। हम्म हम्म।
फिर भी मुझे लगता है कि यदि आप आधा घंटे से एक घंटा रोज़ बच्चे को एक क्वालिटी टाइम स्पेंड करते हैं उसके साथ तो वो काफ़ी है। वो उसके साथ जैसे मान लो आप इंडोर गेम खेलते हैं, कैरम खेल रहे हैं बच्चे के साथ, वो इस उम्र में सीख जाता है, सीखना चाहिए उसको। चेस खेलते हैं या लूडो है या सांप सीढ़ी जो है, और काफ़ी सारे गेम। गेम खेलते खेलते बच्चे के साथ आप बहुत सारी बातें कर सकते हैं, ख़ास तौर से उसके स्कूल में आजकल क्या चल रहा है, कौन सी टीचर पढ़ाती हैं, कौन सी अच्छा पढ़ाती हैं, क्या अच्छा लगता है, कौन कौन से दोस्त बने हैं।
हम्म हम्म।
इस तरीके से उसके साथ आप बातचीत करें उसके लेवल पे आके।
कई बार तो होता है, अ, देखने में आता है कि पेरेंट्स को ये ही नहीं पता होता कि बच्चा कौन सी क्लास में पढ़ता है, या उनके फ्रेंड्स के नाम पता होना तो बहुत दूर की बात है।
हाँ,
तो मेरे ख्याल से ये चीज़ें भी पता होनी चाहिए और जब आप बात करेंगे तभी इन चीज़ों का पता चलता है।
बच्चा सिक्योरिटी फील करता है, सेंस ऑफ सिक्योरिटी पेरेंट्स के साथ जब इस किस्म से डिटेल से बात करते हैं पेरेंट्स।
हम्म हम्म।
और एक इसमें जैसे मैंने बताया कि एटीट्यूड डेवलप होता है बच्चे का इस फेस में। तो जो पेरेंट्स अपने बच्चों से पूछते हैं अच्छा उसका कौन कौन से दोस्त हैं, अच्छा वो दोस्त है क्यों अच्छा लगता है, क्यों अच्छी लगती है, तो वो बच्चा कोई एक अच्छी खूबी देखता है उस दूसरे बच्चे में।
हम्म।
और जब पेरेंट्स से अच्छी चीज़ें बच्चे से बात करते हैं तो अगले दिन बच्चा क्लास में वही चीज़ ढूंढता है कि मेरे इस दोस्त में कौन सी चीज़ अच्छी है, इस दोस्त में कौन सी चीज़ अच्छी है। तो उसकी है पर्सनैलिटी एक पॉजिटिव एटीट्यूड की तरफ बढ़ती है और वो बहुत ज़रूरी है मेरे ख्याल से।
इसके साथ ही एक चीज़ और होती है सर कि जब दोस्तों को जानने लगते हैं माँ-बाप या डिटेल में बात करते हैं बच्चों से, तो ज़्यादातर पेरेंट्स कंपैरिजन करने लगते हैं अपने बच्चों के कि वो बच्चा फर्स्ट आया है, तू क्यों नहीं आया, या उसके नंबर ज़्यादा हैं। इसके बारे में क्या कहेंगे आप?
हाँ, कंपैरिजन तो एक्चुअली सबसे ख़तरनाक चीज़ है बच्चों के लिए और मैं कहता हूँ बड़ों के लिए भी।
जी, उसके सेल्फ कॉन्फिडेंस के लिए बहुत घातक है।
हाँ, बहुत बुरी चीज़ है। कंपैरिजन सिर्फ दोस्तों और स्कूल के बच्चों के साथ नहीं, आजकल रिश्तेदारों के बच्चों के साथ भी है, पास पड़ोस के बच्चों के साथ भी है। और कई बार तो अननोइंगली पेरेंट्स अपने दोनों सिबलिंग्स में भी कंपैरिजन करते हैं। मतलब मैं इसका एक छोटा सा एग्जांपल देता हूँ।
जी।
कई बार एक सास है, उनकी तीन बहुएं हैं फॉर एग्जांपल।
हम्म हम्म।
यदि सास किसी एक बहू को हर बार अप्रिशिएट करे कि वो तो इतनी अच्छी है, वो तो इतनी वेल बिहेव्ड है, या वो तो इतना धन लाई थी, या इतना वो लाई थी, तो अंदर से बिल्कुल आग लग जाती है दूसरे वाली बहू को।
हम्म हम्म। सही बात है। बिल्कुल बिल्कुल सही कहा।
ठीक है, तो जब हम बड़े भी इस चीज़ को ठीक से हैंडल नहीं कर पाते कंपैरिजन को, तो बच्चों के लिए तो बहुत ही डैमेजिंग है ये। कभी नहीं करना चाहिए। हर बच्चा अपनी खूबी के साथ बड़ा हो रहा है।
बिल्कुल।
मैं ये भी बात करता हूँ कि देखिए अपनी उंगलियां भी सबका जो फिंगरप्रिंट है सेम नहीं है, तो आप कैसे उम्मीद कर सकते हैं बच्चे बिल्कुल सेम होंगे?
हम्म।
हमें उनको सेम बनाना भी नहीं है।
हर बच्चा अपने आप में ख़ास होता है, बल्कि हर व्यक्तित्व अपने आप में ख़ास होता है।
बिल्कुल।
और सिर्फ पेरेंट्स ही नहीं सर, मैंने कई बार टीचर्स को भी देखा है। अगर एक बच्चा होशियार निकलता है, वो टॉपर होता है, तो उसके छोटे बहन या भाई से ये उम्मीद की जाती है कि वो भी वैसा ही होगा, और उसे बार बार बोला भी जाता है टीचर्स की तरफ से कि आपके भैया या आपकी बहन तो ऐसी थी। तो वो भी मेरे ख्याल से नहीं होना चाहिए।
ये बिल्कुल ही नहीं होना चाहिए, ये भी बहुत बुरी बात है। और दूसरे बच्चे पे इसका द, एक तो दबाव बढ़ता है और अननेसेसरी एक ऐसा द्वेष पैदा हो जाता है अपने भाई बहन के लिए, जो उसको अपने एफर्ट्स करने पे, जो उसको अपनी पर्सनालिटी को इम्प्रूव करने पे, अच्छा करने में बाधा बनता है।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल। जो टीचर्स होते हैं वो पेरेंट्स की तरह ही होते हैं। आधा टाइम बच्चों का स्कूल में बीतता है, तो उनका व्यवहार भी मेरे ख्याल से ऐसा होना चाहिए कि उनका अच्छा माहौल और अच्छा एक अनुशासित जीवन मिले।
जी बिल्कुल। टीचर्स को एक चीज़ तो सबसे ज़्यादा कि जिस बच्चे में जो भी अच्छी बात है उस पर बात करनी चाहिए।
हम्म। जी।
आमतौर पे अपनी सोसाइटी में ये है कि बच्चे ने कोई दस अच्छी चीज़ें की हैं, उसके लिए अप्रिसिएशन नहीं है। कोई एक गड़बड़ कर दी, कोई एक गलती कर दी, वहाँ पे टीचर्स और पेरेंट्स भी जैसे उछल के पड़ते हैं और वो उस पर ज़्यादा रिएक्ट करते हैं।
हम्म। जी जी।
तो यदि हम अच्छी चीज़ें अप्रिशिएट करेंगे तो बच्चा अच्छा अच्छा होता जाएगा, अच्छी चीज़ें करेगा, ज़्यादा एफर्ट्स करेगा अच्छा होने के लिए। पिछली बार भी मैंने इस चीज़ का एक जिक्र किया था, रूल ऑफ वन हंड्रेड।
हम्म हम्म हम्म।
इसमें यह है कि जो चीज़ हम सौ बार करते हैं, जो चीज़ हम अप्रिशिएट करते हैं, जो चीज़ बार बार करते हैं, ये बच्चा, मेरा बेटा बहुत अच्छा है, मेरी बेटी बहुत अच्छी है, आते पहले होमवर्क करती है अपना, अपने सामान अपनी जगह पे रखती है, बैग अपने आप पैक करती है, तैयार करती है, इनिशिएट लेती है, खुश होकर सारी चीज़ें करती है, तो धीरे धीरे बच्चे की वो पर्सनालिटी फॉर्म होने लग जाती है।
हम्म। हाँ बिल्कुल। हम्म हम्म, जैसा आप कहेंगे तो वो हम्म, बिल्कुल।
वैसा ही बच्चा रिएक्ट करेगा, वैसे उसकी पर्सनालिटी बनने लग जाएगी।
सर, Overparenting के बारे में भी बहुत सुना है, ये क्या होती है आप हमारे श्रोताओं को बताइए और कितनी नुकसानदायक है?
मुझे लगता है Overparenting तो ignore parenting से भी ज़्यादा नुकसानदायक है। और Overparenting के बहुत सारे पहलू हैं एक्चुअली।
जी।
होमवर्क में बहुत ज़्यादा हेल्प करना भी Overparenting है। बच्चे ने स्कूल से आके फॉर एग्जांपल कोई बात बताई, कोई किसी के साथ कोई झगड़ा हुआ है, कोई विवाद हुआ है, कोई बस में या क्लासरूम में, तो बच्चा सिर्फ कई बार बात कहने के लिए चीज़ कह रहा है कि उसने शेयर कर रहा है कि ये हुआ। बच्चा कोई रिएक्शन की या पेरेंट्स उसको मेंड करें, रिपेयर करें, उसको ठीक करें, उसका सॉल्यूशन नहीं चाहिए बच्चे को, बट उसने शेयर की है कि ये हुआ, और उस केस में यदि पेरेंट्स रिएक्ट करते हैं तो ये भी एक Overparenting है।
हम्म हम्म।
थोड़ा सा मुझे ये भी लगता है जैसे पार्क में हेलीकॉप्टर पेरेंटिंग भी बोलते हैं उस चीज़ को। बच्चा खेल रहा है, वो किसके साथ खेल रहा है, कोई उसको तंग तो नहीं कर रहा है, कोई उसको छेड़ तो नहीं रहा, तो ये इस किस्म से उसको बचा के रखना और प्रोटेक्ट करना भी एक Overparenting का ही है।
ज़्यादा बिल्कुल।
और इस उम्र में बच्चे रिस्क लेते हैं जो वो अचीव कर लेते हैं। मान लो एक बच्चा छोटा मंकी बार है, उसको कंप्लीट करता है रोज़, वो फिर बड़े वाले पे ट्राई करता है। जो पेरेंट्स बोलते हैं नहीं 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 तुमसे नहीं होगा, तुमसे नहीं होगा, मत करो, चोट लग जाएगी, ये बहुत रिस्की है, ये ख़राब चीज़ है मैं समझता हूँ।
हम्म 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 हम्म।
और riskmanagement में मुझे लगता है बच्चे से ज़्यादा riskmanagement किसी इंसान को नहीं आता, किसी बड़े को भी नहीं आता। मैं एक एग्जांपल देता हूँ। जब बच्चा शुरू में पैदल चलना सीखता है तो सवा साल डेढ़ साल का, जैसे जैसे दो तीन सीढ़ियाँ कोई आती हैं बीच में, तो वो बैठ के उन सीढ़ियों से उतरता है, किसी ने उसको नहीं सिखाया होता, ठीक है।
हम्म हम्म। हम्म।
तो दूसरी चीज़ इसमें है Overparenting से रिलेटेड मैं कहना चाहूँगा कि हम सबको भी कोई इनको छोटे मोटे स्क्रैच लगे हैं, चोटें लगी हैं, आपके बच्चों को भी लगेंगी, इनको भी ऐसे स्क्रैचेस लगने हैं। जिन बच्चों को ओवर प्रोटेक्ट किया जाएगा वो आगे चल के ज़्यादा नुकसान उठाएंगे मेरे ख्याल से, उससे उनकी स्किल डेवलपमेंट होती है।
हम्म हम्म। वो रिस्क नहीं ले पाएंगे फिर आगे जीवन में।
तो हाँ, वो रिस्क भी नहीं ले पाएंगे, वो फियर डेवलप हो जाएगा उनका कि मैं ये नहीं कर सकता वाला फैक्टर यदि बच्चे में आ गया तो वो बहुत ही नुकसानदायक है बच्चे के लिए। इस उम्र में बच्चे एक और चीज़ है, लॉजिक से समझते हैं। आपने ये कह दिया ये नहीं चलेगा, अब बॉसिज्म का जो पेरेंटिंग स्टाइल था वो पुराना हो गया है और मुझे लगता है ये ज़्यादा काम भी नहीं करेगा, इफेक्टिव भी नहीं होगा।
जी। हम्म हम्म।
तो लॉजिक से बच्चे को समझाएं कि ये नहीं करना है, क्यों नहीं करना है, तो बच्चे उस लॉजिक में पार्टिसिपेट करते हैं।
हम्म हम्म।
बड़े ऊट पटांग से उनके लॉजिक भी होते हैं, जवाब भी होते हैं इस मामले में, बट आप उनको यदि सेटिस्फाई करते हैं तो बच्चा उस चीज़ को समझ जाता है। एक और इशू है इस उम्र में, हम ये समझते हैं बच्चा काफ़ी बड़ा हो गया है, और मैं कई बार क्लासेस में जाता हूँ तो बच्चों से बात भी करता हूँ, कि मैंने कहा कम से कम दो तीन बार तो रोज़ तुम्हें सुनने को मिलता है, अब तुम बड़े हो गए हो, और सारे बच्चों में स्माइल यूँ होती है, हाँ यस सर।
हम्म।
और मैंने कहा दिन में कम से कम तीन चार बार ये भी होता है अभी तुम छोटे हो।
हाँ। <laughs>
तो बच्चा इस उसमें रहता है कि मैं बड़ा हो गया हूँ कि छोटा हूँ, ये हमेशा रहता है।
हम्म। हम्म, हम्म, वो डिफाइन नहीं कर पाता ना किस चीज़ में मैं छोटा हूँ और किस में बड़ा हूँ।
नहीं, हाँ, इसमें मैं समझता हूँ कि हम अपने आप अज्यूम कर लेते हैं कि ये तो इसको अपने आप पता होना चाहिए।
हम्म।
क्या आपने पहले ये चीज़ क्लियर की है कि उसको ये करना है, नहीं करना है, कैसे नहीं करना है? तो आपको क्लियर कम्युनिकेशन मुझे लगता है इस उम्र में बच्चों के साथ ज़्यादा ज़रूरी है।
तो व्यूअर्स, यहीं पर एंड करते हैं हम Positive Parenting का ये तीसरा भाग। आशा करती हूँ आपको वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक ज़रूर करें, अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें और वीडियो का अगला भाग देखने के लिए हमारे चैनल Wisdom School Hisar को सब्सक्राइब करना ना भूलें।